हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और GATE General Aptitude के मैं सीरीज स्टार्ट कर रहा हूं जहां पर most asked questions of a circle, मतलब ये टॉपिक पे कराने वाला हूं। ऐसे मैं आपको अलग-अलग टॉपिक पे आगे आपको कराने वाला हूं। इसमें जो सर्कल है इस पे डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट पे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, वो सभी डिफरेंट कंसेप्ट मैं आज आपके बताने वाला हूं और बहुत ही अच्छा आपको मजा आने वाला। प्लस मैं शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा कैसे इन क्वेश्चंस को आप एग्जाम में फास्ट कर सकते हो और कैसे आप फार्मूला लर्न कर सकते हो। सो देखिए, सो स्टूडेंट पहला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे हमें एक सर्कल दे रखा है और क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि what is the area of a shaded triangle. इसमें इस सर्कल के अंदर एक ट्रायंगल बन रहा है, आपको उसका एरिया निकालना है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस सर्कल का जो डायमीटर है वो आपको डायग्राम में दे रखा है डी है। अगर ये हमारे पास डी है तो स्टूडेंट ये जो लेंथ है ये भी हमारे पास क्या होगी, डी होगी। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये हमारे पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो यार ये एक्स है तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। और हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम यूज करके इस x की वैल्यू निकाल सकते हैं। और इसमें मैं बताना चाहता हूं कि x square plus x square is equal to हमारे पास क्या होगा, डी स्क्वायर होगा। क्लियर है? अब मैं आपको, चूंकि हमारे पास ये एक स्क्वायर है तो ऑब्वियसली ये और ये लेंथ सेम ही होगी, राइट। अब बात करते हैं सुनिए हमारे पास क्या होगा, two x square is equal to D square. तो सुन x square is equal to D square by two, तो यार हमारे पास x की वैल्यू क्या होगी सुन डी बाई रूट टू होगी, राइट। अब ये डी बाई रूट टू आ गया आपके पास, ये आ गया हमारे पास डी बाई रूट टू, ये भी आ गया हमारे पास डी बाई रूट टू। हम जानते हैं एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है सुन, किसी भी एरिया, एरिया ऑफ ट्रायंगल हमारे पास क्या होगा, one by two base into height. इसमें बेस हमारे पास क्या दे रखा है डी बाई रूट टू, हाइट हमारे पास दे रखा है डी बाई रूट टू। इसमें इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप तो ये आएगा हमारे पास डी स्क्वायर अपॉन टू और रूट टू रूट टू भी हमारे पास टू हो जाएगा। So student answer will be D square by four and ये हमारे पास क्या होगा स्टूडेंट आंसर होगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन शेडेड पोर्शन का, पर यहाँ पे डिफरेंट कंसेप्ट यूज होगा। देखो हर जगह आपके कंसेप्ट्स में अलग-अलग बताने की कोशिश करूंगा और आपको अगर ये चार पांच कंसेप्ट पता है तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस को एग्जाम में इजीली अटेम्प्ट कर सकते हो। देखो एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट नहीं करता है, कंसेप्ट रिपीट करता है, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। अब हमारे पास ये क्वेश्चन रखा है कि what is the area of shaded portion in the following each circle having a radius 1 metre. तो भैया मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि यार ये हमारे पास रेडियस 1 है तो यार ये हमारे पास 1 होगा, ये हमारे पास 1 होगा और इसी टाइप से आप देखोगे तो सुन ये भी हमारे पास 1 1 1 1 हो जाएगा, राइट। अब हम करेंगे क्या, सुन यहाँ पे हमारे पास एक अंदर एक स्क्वायर बन रहा है। देखो आप इस स्क्वायर की साइज जो आ रही है वो हमारे पास कितनी आ रही है, 2 आ रही है, ये भी हमारे पास 2 आ रही है। तो हम क्या करें, इस स्क्वायर के एरिया में से अगर ये वाला एरिया माइनस कर दे, मतलब ये वाला दिख रहा है, ये वाला, ये वाला एरिया, फिर ये वाला एरिया, ये वाला एरिया एंड ये वाला एरिया, अगर ये चारों एरिया माइनस कर दे, मतलब ये, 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 ये इस स्क्वायर के एरिया में से, तो हमारे पास ये शेडेड पोर्शन आ जाएगा और आपको ये शेडेड पोर्शन ही निकालना है, राइट। तो हम क्या करेंगे सुन, इसका जो, अ, अ, एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन हमें निकालना है। So area of shaded portion, Is equal to क्या होगा इसमें एरिया ऑफ स्क्वायर, राइट। क्या होगा इसमें एरिया ऑफ स्क्वायर। तो एरिया हमारे पास हर साइड जो है वो टू है, तो इसमें ये आएगा हमारे पास टू इंटू टू माइनस ये हमारे पास देखो ये एक सर्कल का पार्ट है, इसमें आप देख रहे हो एक सर्कल का क्वार्टर है, ये दूसरा क्वार्टर है तो हाफ सर्कल हो जाएगा, ये तीसरा क्वार्टर है तो थ्री फोर्थ सर्कल हो जाएगा, और ये पूरा एक सर्कल बनेगा, राइट। ये चारों अगर पार्ट को मिला दिया जाए तो एक सर्कल बन जाएगा, मतलब एरिया ऑफ वन सर्कल इससे माइनस कर दें हम, राइट। तो एरिया ऑफ वन सर्कल हमारे पास क्या होगा इसमें पाई, और रेडियस कितनी इसकी वन है, तो पाई वन स्क्वायर यहाँ आ जाएगा। तो इसमें यहाँ पे हमारे पास आंसर होगा four minus one pi, that is four minus pi is the correct answer. तो इसमें हमारे पास यहाँ पे सी ऑप्शन क्या आ जाएगा, करेक्ट आएगा। मैं आपको फिर से बता दूं कि यहाँ पे हमारे पास क्या करना है, इस स्क्वायर का एरिया निकालना है, उसमें से ये जो चार पोर्शन दिख रहे हैं ये क्वार्टर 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 मतलब वन फोर्थ ऑफ सर्कल है, तो ये चारों मिलके एक सर्कल बना देगा। तो area of this one circle minus कर देंगे तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट अगला क्वेश्चन, ये भी हमारे पास शेडेड पोर्शन है पर अगेन डिफरेंट कंसेप्ट। इसमें यहाँ पे एक फार्मूला याद होना चाहिए आपको, सर्कल और फार्मूला होता है सेगमेंट का, राइट। अगर आपको इस सेगमेंट का एरिया निकालना है तो इसमें हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमारे पास ये एंगल थीटा है, तो हम जानते हैं हमारे पास इसका फार्मूला होता है एरिया ऑफ दिस सेगमेंट, है ना। ये सेगमेंट का एरिया हमारे पास होता है theta upon three sixty pi r square minus r square by two sine theta. इसमें ये हमारे पास क्या होता है, इसका फार्मूला होता है, क्लियर है। तो यार यही फार्मूला हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। इसमें आपसे पूछा जा रहा कि consider the following figure, P Q R S is the square of a side one unit and Q and S the centre of the two circle, the area of shaded portion is. तो इसमें मैं बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि हमारे पास क्या हो रहा है, इसमें दो क्वार्ट दो हमारे पास सेगमेंट बन रही है। अगर इसमें लाइन को डिवाइड करूँ यहाँ पे तो आप समझने की कोशिश करें, इसमें ये हमारे पास क्या होगा, एक सेगमेंट होगा, राइट। आप देख रहे हो ये इस सर्कल के लिए, अगर मैं आपसे बोलूँ कि ये जो सर्कल है इस सर्कल के लिए यार ये हमारे पास क्या हो जाएगी, एक सेगमेंट हो जाएगी, राइट। ये दिख रहा है, ये हमारे पास क्या हो जाएगी, एक सेगमेंट हो जाएगी, राइट। इसी टाइप से इस नीचे वाले सर्कल के लिए ये ऊपर वाली सेगमेंट हो जाएगी, राइट। तो हमारे पास क्या हो रहा है, दोनों सर्कल एक ही, अल्टीमेटली आप देख रहे हो यार ये हमारे पास जो सर्कल है, आप देख रहे हो यार ये हमारे पास एक सर्कल है, तो ये सर्कल और ये सर्कल अल्टीमेटली रेडियस वन है। तो हम क्या करेंगे, इस सेगमेंट का एरिया निकाल के ट्वाइस कर दें। तो कुल मिला के हमारे पास करना क्या है, सुनिए यहाँ पे फार्मूला आएगा twice of this area, right, theta upon 360 pi r square minus r square by two sine theta, ये फार्मूला होता है हमारे पास। इसमें बताना चाह रहा हूँ टू और थीटा हमारे पास कितना है, सुनिए 90 डिग्री एंगल है, राइट। तो ये 90 रखेंगे तो 90 अपॉन 360 पाई और आर इसमें रेडियस कितनी हमारे पास वन है, माइनस वन बाय टू और साइन 90, राइट। इसमें साइन 90 की वैल्यू हमारे पास कितनी होती है, वन होती है, और ये हमारे पास वन बाय फोर हो जाएगा और वन का तो वन ही होता है, तो यहाँ पे पाई बाय फोर हो जाएगा माइनस इसमें साइन नाइन्टी वन हो जाएगा तो वन बाई टू एंड then इस टू को मल्टीप्लाई कर दीजिए तो इसमें आएगा pi by two minus one is the correct answer और pi by two minus one that is D option is correct answer. तो यार इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। एक क्वेश्चन और देखिए जो कि थोड़ा और इससे डिफरेंट है, देखिए कैसे। देखो ये वाला क्वेश्चन देखिए, इसमें again this is a question based on shaded portion but concept different है, राइट। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, circle of radius one is drawn inside a circle as shown in the figure given below, what is the area of shaded portion in metre square. आपको ये जो शेडेड पोर्शन है इसका एरिया निकालना है, क्लियर है। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ अ सर्कल, इसमें ये हमारे पास सबसे पहले तो मैं बताना चाहता हूँ कि स्क्वायर का एरिया निकालेंगे उसमें से सर्कल का एरिया माइनस करेंगे, राइट। तो हो क्या गया, मैं आपको बताना चाहता हूँ ये वन है तो यार ये वन है तो ये पूरा हमारे पास टू हो जाएगा। तो अगर मैं बताना चाहता हूँ इस स्क्वायर की जो साइड होगी, एक साइड टू होगी, ये भी हमारे पास टू होगी, तो हम क्या करेंगे, हमें शेडेड पोर्शन का एरिया निकालना। पर स्टूडेंट हमारे पास जब हम इस स्क्वायर में से सर्कल को माइनस करेंगे तो हमारे पास शेडेड पोर्शन में ये भी आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा और ये भी आएगा, चार आएंगे, पर हमें तो एक चाहिए, तो हम वन बाय फोर करेंगे, राइट। तो हमारे पास फार्मूला क्या होगा, ध्यान दीजिए, एरिया ऑफ, ध्यान दीजिएगा, एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन, ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छा कंसेप्ट है, इज इक्वल टू क्या होगा इसमें वन बाय फोर ऑफ क्या होगा, area of circle, sorry area of square minus minus area of circle. अब आप बोल रहे हो कि सर आपने वन बाय फोर क्यों किया? अरे भाई वन बाय फोर इसलिए किया क्योंकि मुझे एक ही निकालना है, राइट। अगर ये चारों निकालने होते तो वन बाय फोर नहीं करता, राइट। आपको शेडेड पोर्शन का खाली एक ही पोर्शन निकालना, राइट, इसलिए मैंने वन बाय फोर किया, क्लियर है। तो इसमें वन बाय फोर हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ स्क्वायर, इसमें हमारे पास एक साइड टू, एक साइड टू है, तो इसका स्क्वायर का एरिया क्या होगा हमारे पास, टू स्क्वायर हो जाएगा, माइनस एरिया ऑफ सर्कल, इसमें सर्कल का एरिया क्या होगा, क्योंकि इसकी रेडियस वन है, तो यार पाई वन स्क्वायर आ जाएगा, राइट। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यार ये वन बाय फोर और ये आएगा हमारे पास फोर माइनस पाई, मल्टीप्लाई करेंगे तो सुन one minus pi by four is the correct answer, और सुनिए हमारे पास आएगा डी ऑप्शन, राइट। तो यार इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो सुन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये क्वेश्चन जो है ये भी शेडेड पोर्शन का है और ये gate 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। और क्वेश्चन ये है, circle with centre O is shown in the figure A and rectangle P Q R S of the maximum possible area inscribed in the circle. मतलब इस सर्कल के अंदर एक हमारे पास रेक्टेंगल दे रखा है जो कि मैक्सिमम एरिया इंस्क्राइब कर रहा है। If the radius of this circle is A, अगर इसकी रेडियस हमारे पास यहाँ पे ए दे रखी है सर्कल की, तो आपसे पूछा जा रहा है कि इसके शेडेड पोर्शन का एरिया क्या होगा, मतलब ये जो बाहर शेडेड पोर्शन दिख रहा है ये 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 है ना, तो यार इसका आपको एरिया निकालना है। तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इसमें कौन सा राइट ऑप्शन है उसका मुझे आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के देना है। और ऐसे ही मैं सीरीज कंटिन्यू करूंगा। मैं ये चाहता हूं यहाँ पे कि जो जनरल एप्टीट्यूड GATE में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें एक जैसे मतलब जो टाइप्स है, मतलब जैसे सर्कल है तो सर्कल पे शेडेड पोर्शन के अलग-अलग कंसेप्ट पे क्वेश्चन बनते हैं, तो मैंने आज आपको वो कराया। अब नेक्स्ट मैं बताऊंगा आपको स्क्वायर एंड रेक्टेंगल। तो स्क्वायर एंड रेक्टेंगल पे अलग-अलग कंसेप्ट पे क्वेश्चंस मैं आपको बताने वाला हूं, जो कि मेरी नेक्स्ट अपकमिंग क्लास है। और इसमें ये जो नया चैनल है इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको यहाँ पे ये जो पूरी सीरीज है ये आपको यहाँ पे मिलने वाली है। सो सुन, ये जो तरीका है ये आपको कैसा लगा जो मैंने आपको बताया कि हाँ सर ये अच्छा लग रहा है और ऐसे आप करिए, क्योंकि अल्टीमेटली क्या होता है कि एग्जाम में कंसेप्ट रिपीट होता है, क्वेश्चन रिपीट नहीं होता है। तो मेरा ऑब्जेक्टिव कि जैसे शेडेड पोर्शन आपको समझ में आया यार, आपको ये पता पड़ गया कि शेडेड पोर्शन पे क्वेश्चन किस किस वेराइटी के आते हैं, तो आप आराम से इस क्वेश्चन को, इस टाइप के क्वेश्चंस को एग्जाम में अटेम्प्ट कर सकते हो, राइट। तो यार थैंक यू सो मच, और कमेंट करके जरूर बताइए कि कैसी लगी मेरी क्लास। सो सुन, यहाँ पे आप जाके मेरी जो GATE की मैंने वीडियोस डाल रखी है जनरल एप्टीट्यूड की, वो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। इसमें जो मोस्ट रिसेंट वीडियोस हैं वो जो मैं अपलोड करता रहता हूँ वो आप यहाँ जाके देख सकते हैं। इसमें यहाँ जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देना है आपको। Thank you, bye bye.